दोस्तों बड़े स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Technical Ravi में। तो हर बार की तरह आज भी हम आपके लिए एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि, कि HRMS में आप अपने फैमिली मेम्बर को कैसे ऐड कर सकते हो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों लॉगिन प्रक्रिया आप सबको पता ही है, उसको बार बार बताने की जरूरत नहीं है, उससे वीडियो का थोड़ा लेंथी हो जाता है। तो लॉगिन जब आप लॉगिन कर लोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में टॉप में आपको एक एरो का निशान दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। लेफ्ट साइड मेन्यू में देखिए यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखा होगा एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस ब्रैकेट में ई डबल एस, उस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा view oblique edit my details, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले हर बार की तरह मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा, यदि आप, आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि जब हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल कर आप वो वीडियो देख सकें। दोस्तों आगे भी आपको चाहे HRMS हो, चाहे उम्मीद कार्ड हो, चाहे एनपीएस हो, चाहे रेस ऐप हो, उससे संबंधित सभी अपडेट के वीडियो आपको टाइम टू टाइम इस चैनल पे मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको काफ़ी ऑप्शन दिख रहे होंगे और इसमें पहला जो ऑप्शन है वो बेसिक इन्फो, इसका मैंने ऑलरेडी वीडियो बना, बना चुका हूँ मैं। आप अपनी बेसिक जानकारी कैसे चेंज करने की रिक्वेस्ट डाल सकते हो। तो यदि आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको ऊपर वीडियो के आई बटन में मिल जाएगा और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आप देख सकते हैं। और जो आज का जो हमारा वीडियो है वो है फैमिली के ऊपर कि हम फैमिली मेम्बर को कैसे HRMS में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपको फैमिली का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप फैमिली मेम्बर के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये फैमिली मेम्बर वन पे खुलता है। फिर जितने भी आपके फैमिली मेम्बर आपके इसमें ऐड है उन सब का देखिए आपको आगे मिल जाएगा, फैमिली मेम्बर टू मिल जाएगा, फैमिली मेम्बर थ्री मिल जाएगा, फैमिली मेम्बर फोर मिल जाएगा, इस टाइप से आपको मिलेंगे। मेरे तो फैमिली मेम्बर है वो तीन है, मैं हूँ, मेरे दो सन है, तो इसलिए मेरे यहाँ पे फैमिली मेम्बर थ्री तक आ रहे हैं। ठीक है, जो एम्प्लॉय है उसका नहीं आता है, उसकी फैमिली के ही आते हैं यहाँ पे। तो इसमें क्या दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप फैमिली मेम्बर कैसे ऐड कर सकते हो आज के वीडियो में। फिर जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं बताऊंगा कि जो फैमिली मेम्बर ऐड हैं उनमें आप कैसे अपडेट कर सकते हो। मान लो आपको कुछ अपडेट करना हो, चाहे डिपेंडेंट स्टेटस हो गया या और भी जो जानकारी हो कैसे अपडेट कर सकते हो वो आएगा। और इसी में तीसरा वीडियो आएगा कि आप कोई फैमिली मेम्बर आपका ऐड है उसको आपको डिलीट करना है तो आप कैसे डिलीट कर सकते हो। तो तीन इसके ऊपर तीन वीडियो मिलेंगे फैमिली वाले पार्ट के ऊपर। तो आज का जो वीडियो है वो है हमारा फैमिली मेम्बर कैसे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ आप देखिए फैमिली मेम्बर वन के ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऐड न्यू फैमिली मेम्बर। तो जो ऐड न्यू फैमिली मेम्बर है उस पर आपको क्लिक करना है।
जैसे आप ऐड न्यू फैमिली मेंबर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए मेरे पहले फैमिली मेंबर थ्री तक यहाँ पे टैब थे, अब देखिए यहाँ पे फैमिली मेंबर फोर यहाँ पे ऐड हो गया है और उसके राइट साइड में एक जो डिलीट का आइकन है वो भी आ गया है। तो जो फैमिली मेंबर फोर का जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। हो सकता है आपके आपके पास यहाँ पे फैमिली मेंबर फोर जो है आपके पास सिक्स भी हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी आपके मान लो पाँच फैमिली मेंबर ऐड है तो आपके पास ही सिक्स का ऑप्शन मिलेगा फैमिली मेंबर सिक्स का, और किसी का मान लो एक ही ऐड है तो उसका फैमिली मेंबर टू का ऑप्शन मिलेगा ये। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो मतलब सबसे लास्ट में जो भी डिलीट का आइकन आपको दिखेगा वो वाला आपका, जैसे आपने क्लिक किया तो वो वाला ऑप्शन यहाँ पे ऐड हुआ है, वो वाला फैमिली मेंबर यहाँ पे ऐड हुआ है, ठीक है। तो मैं फैमिली मेंबर मेंबर फोर जहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है उस पर मैं क्लिक करता हूँ। फैमिली मेंबर फोर पे क्लिक करना है, डिलीट पे मत करना। डिलीट का आइकन पे क्लिक करोगे तो ये इसको डिलीट करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो मैं फैमिली मेंबर फोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैंने फैमिली मेंबर फोर पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे न्यू मेंबर आ गया। आपके यहाँ पे भी न्यू मेंबर का ही ऑप्शन मिलेगा। और यहाँ पे रीज़न आ रहा है कि आपको रीज़न देना, आप मतलब फैमिली मेंबर क्यों ऐड करना चाह रहे हो नए फैमिली मेंबर, तो वो आपको रीज़न यहाँ पे डालना है, ठीक है। अब आप बोलोगे हम रीज़न कहाँ से लें या क्या रीज़न डालें, तो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ, आपको सबसे लास्ट में जाना है। और यहाँ पे देखिए सबमिट के नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है नोट में, click here to download member dependency rule. तो आपको ये पीडीएफ है, ये आपको डाउनलोड करनी है ज़रूर से। आपको इसमें सभी फैमिली मेंबर्स को वो मिल जाएंगे, आपको क्या क्या इसमें आपको प्रूफ लगाने पड़ेंगे, किस में नहीं लगाने हैं। तो मैंने ऑलरेडी ये फैमिली जो मेंबर डिपेंडेंसी रूल वाली जो पीडीएफ है डाउनलोड करके मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। तो आपके सामने ये इस टाइप की पीडीएफ ओपन होगी डिपेंडेंसी रूल वाली। तो इसमें सब लिख रखा है, देखिए कौन डिपेंडेंट है कौन डिपेंडेंट नहीं है। तो फैमिली मेंबर आपके कोई भी हो सकते हैं, जैसे इसमें वाइफ भी है, और जो ऑलरेडी लेडीज़ जो एम्प्लॉय हैं तो उसका हस्बैंड के लिए भी है, उनके सन के लिए भी हैं, ठीक है, अडॉप्टेड सन के लिए भी हैं। तो तमाम इसमें आपको जो भी आपके फैमिली मेंबर हो सकते हैं उन सबकी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी। और किसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, क्या आपको डिपेंडेंसी रीजन में डालना है, वो सब इसमें लिखा हुआ है। तो आपको इसको देख लेना। जैसे मान लो मैं आज फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ आपको वाइफ का, ठीक है, किसी को अपने वाइफ का नाम यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो कैन बी डिपेंडेंट, इसमें देखो डिपेंडेंट वाइफ होती है, यस, ठीक है। फिर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट क्या है, नो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, कोई भी डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड नहीं है वाइफ के लिए, ठीक है। बाकी मैं तो आपको बोलूँगा कि वाइफ के लिए आपके पास यदि वो मैरिज सर्टिफिकेट है तो आप उस सपोर्टेड डॉक्यूमेंट में ज़रूर से अपलोड करें, ठीक है। फिर देखिए आगे जो है डिपेंडेंसी रीजन में क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है spouse of employee as per rule. तो यदि आपको वाइफ का नाम ऐड करें तो आपको यही लिखना है मेंबर में, spouse of employees as per rule, ठीक है। तो मैं आपको ये रीजन बता रहा हूँ, आप रीजन कहाँ से देख सकते हो, यहाँ से आप रीजन देख सकते हो, ठीक है। जैसे सन है तो सन के केस में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, यदि वो इक्कीस साल से कम है तो डेट ऑफ बर्थ, उसके रिक्वायर्ड का मतलब डेट ऑफ बर्थ का उनके उनके पास प्रूफ होना चाहिए, वो इसमें डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड पड़ेगा। और जब आप उसमें ऐड करोगे तो रीजन में क्या आएगा, अनमैरिड सन, Age less than twenty one year and dependent on employee, ये आप इसमें डिपेंडेंस रीजन में डाल सकते हो। तो ऐसे ही सबका जितने भी मेंबर हैं सबका आपको यहाँ पे रीजन मिल जाएगा, ठीक है। ऐसा आप इसमें देख के भी डाल सकते हो या आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हो। और यहाँ पे देखिए आपको सब डॉक्यूमेंट दिखा रखा है। देखिए मेंबर एज, यहाँ पे देखो नो नो दिखा रखा है, मतलब एज के लिए उनको कुछ डॉक्यूमेंट चाहिए क्या, मेंबर इनकम के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए क्या, तो इसमें देखिए नो नो सब सब दे रखा है। इनकम प्रूफ चाहिए कि नहीं चाहिए वो भी दे रखा है। मैरिटल स्टेटस में कुछ प्रूफ चाहिए कि नहीं चाहिए वो सब दे रखा है। और यदि marriage oblique divorce death certificate चाहिए कि नहीं चाहिए वो भी यहाँ पे आपको देख सकते हो। मेंबर बोनाफाइड सर्टिफिकेट चाहिए कि नहीं चाहिए वो भी यहाँ पे आपको ये वाई, यहाँ पे आपको नो और वाई मिल रहा है। नो मतलब नो जरूरत नहीं है, यस वाई मतलब यस उस डॉक्यूमेंट की जरूरत है। और यहाँ पे दोस्तों सब आपको डॉक्यूमेंट का रिक्वायरमेंट का पता लग जाएगा क्या क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पे चाहिए, तो ये ज़रूर से आपको देखना है, ठीक है। तो वहाँ पे आपको अब मैं आपको जैसे वाइफ का बता रहा था तो spouse of employee as per rule उसमें आपको डालना है, किसमें, रीजन में। यदि आप सन का कर रहे हो तो आप डिपेंडेंट ऑन एम्प्लॉय भी कर सकते हो या unmarried son, unmarried son dependent on employee, इस टाइप से डाल सकते हो आप, ठीक है। तो ऐसे आप यहाँ पे आपको देखना है डिपेंडेंसी रीजन, ठीक है। अब मैं चलता हूँ वापस अपने वही ऑप्शन पे। और दोस्तों वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा तो आप इसको लास्ट तक देखोगे तभी आप सब कुछ समझ पाओगे, ठीक है। तो दोस्तों रीजन का आपको समझ आ गया है, यहाँ पे आपको रीजन डाल देना है, ठीक है। फिर हम नीचे चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो जो आपको स्टार लगे हुए हैं वो, वो आपको सब चीज़ें फिल करनी है, वो आपको ज़रूर से करनी है। और बिना स्टार वाले भी आप कर दोगे तो और भी बेटर है। तो मेंबर नेम, यहाँ पे आपको मेंबर का नेम डालना है। तो आपको देखना, आप जब भी आधार कार्ड आपके जो भी आप इसमें प्रूफ में लगाओगे वो आपको यहाँ पे वहीं आपको डालना है, इसमें उनकी स्पेलिंग वगैरह जो भी नाम है, ठीक है, वो डाल दोगे। मेंबर ने इसमें आप छोड़ सकते हो, ठीक है। फिर मेंबर नेम हिंदी में आप डालना चाहो तो डाल सकते हो। फिर आपको मैंडेटरी है इसमें जेंडर, तो यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट, प्लीज सेलेक्ट पे क्लिक करोगे आपको उनका जेंडर मेल या फीमेल है वो सेलेक्ट करना है। फिर मैरिटल स्टेटस में आपको जरूर से इसमें फिल करना है, ये, ये भी यहाँ पे क्या है मैंडेटरी है। तो प्लीज सेलेक्ट पे क्लिक करोगे, मैरिड अनमेरिड जो भी आते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। दोस्तों वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, करके नहीं दिखा रहा हूँ प्रैक्टिकल, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए आ रहा है आधार नेम मैरिटल स्टेटस के नीचे आधार नंबर, तो यहाँ पे आधार नंबर है तो यहाँ पे आप, आप आधार नंबर डाल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आधार जो है उसको अपलोड भी कर सकते हो। चूज फाइल पे क्लिक करोगे, आपके मोबाइल या कंप्यूटर में जहाँ भी आपकी फाइल है उसको सेलेक्ट करोगे और आपको अपलोड पे क्लिक कर, जैसे अपलोड पे क्लिक करोगे नीचे ऑप्शन आएगा अपलोडेड सौ परसेंट सक्सेसफुली, उसके वहाँ पे एक व्यू का ऑप्शन आ जाएगा, एक पीडीएफ का सिंबल आएगा। आप देख सकते हो आपको ठीक से अपलोड हुआ कि नहीं हुआ। यदि गलत हो गया है तो उसके राइट साइड में क्रॉस का बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करोगे तो वहाँ पे वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। फिर से आप अपलोड कर सकते हो। यदि पैन कार्ड है मेंबर के पास तो पैन कार्ड नंबर डाल सकते हो, और उनके पास यदि पैन कार्ड है तो यहाँ पे अपलोड भी कर सकते हो। मैंडेटरी नहीं है लेकिन आप चाहो तो कर सकते हो। मैंडेटरी वही है, मैं आपको एक बात बता देता हूँ, मैंडेटरी इसमें वही डॉक्यूमेंट है, वही फील्ड है जहाँ पे स्टार लगा हुआ है, ठीक है, रेड कलर का। तो हम नीचे चलते हैं।
अल्टरनेट आईडी आप लगा सकते हो तो कोई लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। और रिलेशन में आपको ये मैंडेटरी ज़रूर से आपको भरना है। सेलेक्ट पे क्लिक करोगे, आपके फैमिली मेम्बर के आपके साथ में क्या रिलेशन है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। और दोस्तों मैंने बताया था आपको डॉक्यूमेंट कौन से फैमिली मेम्बर में क्या क्या रिक्वायर्ड है वो आपको वहाँ से देखना है, क्योंकि सब केस में अलग अलग होता है। वाइफ के नाम में या फिर हस्बैंड को ऐड करना है तो उसमें कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन फिर भी आप उसमें मैरिज सर्टिफिकेट लगा सक, लगा सकते हो, आधार कार्ड है तो भी लगा सकते हो, ठीक है। और यदि सेकंड वाइफ की बात करें तो उसमें सर्टिफिकेट चाहिएगी, डॉक्यूमेंट भी चाहिएंगे उसमें। ऐसे सन के केस में भी डॉक्यूमेंट चाहिएगा, जैसे जो 21 साल का सन हो गया है तो उसका आप ऐड करना चाहोगे तो वहाँ पे वो बोनाफाइड सर्टिफिकेट मांगता है और, और उनका एज प्रूफ भी मांगता है, तो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और नीचे आएंगे देखिए मेंबर डेट ऑफ बर्थ, तो यदि आप सन के सन को का नाम ऐड कर रहे हो तो यहाँ पे उनकी डेट ऑफ बर्थ भी आएगी और उनका जो family member date of birth है उनकी डॉक्यूमेंट भी चाहिएगा, बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह, या फिर उनका आधार कार्ड बना हुआ है तो वो चाहिएगा। तो चूज फाइल पे क्लिक करेगा और जहाँ भी मोबाइल पीसी में उसको सेलेक्ट करेगा और अपलोड पे क्लिक करेगा, ठीक है। तो ऐसे आपको यहाँ पे चाहिए गई। और मेंबर डेट ऑफ बर्थ तो आपको डालना ही, मैं तो बोलूँगा आपको डालना बिल्कुल से, ठीक है ना, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ की तो हर जगह जरूरत पड़ेगी। तो सभी जो भी मेंबर आप इसमें ऐड करो उसकी डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है, भले ही ये मैंडेटरी नहीं हो, ठीक है। फिर आप नीचे आओगे, यदि हैंडीकैप्ड हैं पर्सन आपके फैमिली मेम्बर तो उनके भी यहाँ पे जो हैंडीकैप फ्लैग का नो आ रहा है तो उनका यस करोगे तो सब ऑप्शन यहाँ पे ये खुल जाते हैं। हैंडीकैप्ड परसेंटेज भी खुल जाएगा, हैंडीकैप कैटेगरी भी ये यहाँ पे एडिटेबल फॉर्मेट में आ जाएंगे, हैंडीकैप सर्टिफिकेट, ये सब आपको फिर करने पड़ेंगे यदि फैमिली मेम्बर हैंडीकैप्ड है तो, ठीक है। और हैंडीकैप सर्टिफिकेट नंबर भी यहाँ पे डालना पड़ेगा। फिर दोस्तों देखो सबसे जो ध्यान रखने वाली बात आपको ये है, मेंबर डिपेंडेंट में आपको ज़रूर से यस करना है। यदि आप यहाँ यस नहीं करोगे तो आपका फैमिली मेम्बर ऐड हो जाएगा, लेकिन जब आप बोलोगे कि मेरे पास में नाम नहीं आ रहा उसका, ठीक है ना, आप ये बोलोगे तो वो इसलिए नाम नहीं आता क्योंकि यहाँ पे फैमिली मेम्बर डिपेंडेंट में नो रहता है, वो आपके ऊपर डिपेंड ही नहीं है, तो फिर उसमें पास के लिए कहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा। तो इसलिए ध्यान रखना है। मेरे पास बहुत सारे कमेंट भी आ रहे हैं कि सर हमारे जो है पास में हमारे फैमिली मेम्बर का नाम नहीं आ रहा, तो मैंने उनको यही बोला भाई आप ई एस आर में जाके चेक करिए, आप ई एस आर में जाके चेक कर सकते हो, भाई मेरे फैमिली मेम्बर है उसको वहाँ पे वाई है या एन है, यदि एन मतलब नो है, वाई मतलब यस है, तो यदि वहाँ पे नो है तो उसको यस करना है। यस कैसे होगा, यहाँ से आके होगा, ठीक है ना। ये तो मैं न्यू फैमिली मेम्बर बता बता दिया, लेकिन जो एग्जिस्टिंग आपके यहाँ पे ऐड है तो उस पर क्लिक करोगे आप उस नाम पे, तो यहाँ पे आपको उसको आप चेंज कर सकते हो, यस कर सकते हो। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा कि जो एग्जिस्टिंग फैमिली मेम्बर हैं उनकी डिटेल्स कैसे आप एडिट कर सकते हो। तो डिपेंडेंट रीजन में आपको उनका यहाँ पे रीजन भी सिलेक्ट करना है, ठीक है। देखिए इसमें ये ऑप्शन आता है जब आप क्लिक करते हो तो रीजन में spouse of employee as per rule, ठीक है। इसमें जो नीचे वाले ऑप्शन है मेंबर डिपेंडेंट डॉक्यूमेंट, आपके पास यदि डॉक्यूमेंट है तो आप वो अपलोड कर सकते हो, ठीक है।
और ये, ये किसमें काम आएगा, ये काम आएगा आपके सन के केस में भी काम आएगा और आपका जो सन 21 साल की एज हो गया उसमें भी काम आएगा ये, ठीक है। तो ये ऑप्शन उस केस में डालने पड़ेंगे आपको, कहाँ से मिलेंगे आपको, जो मैंने अभी एक पीडीएफ बताई है वहाँ से डाउनलोड करके उसमें आपको देखना है उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, तो फिर से आपको यहाँ पे अपलोड करने पड़ेंगे। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में देखिए, यदि विडो मदर को ऐड कर रहे हो तो इस टाइप से, तो यहाँ पे, या फिर आपने बच्चे को अडॉप्ट किया है तो आपको यहाँ पे वो सब सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट फिर यहाँ पे लगाने पड़ेंगे उस केस में, ठीक है। मेंबर की फ़ोटो लगाना चाहें, आपके पास फोटो है जेपीजी या पीएनजी, तो वो भी आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। मतलब आपके पास जो जो डॉक्यूमेंट हैं इसमें मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आपको आपके पास है तो आप लगा सकते हैं, और भी अच्छा बेटर है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए नीचे एक है डिपेंडेंट फॉर मेडिकल, ये स्टार है या मैंडेटरी है, यहाँ पे यस और नो का ऑप्शन है, तो ये भी आपको ये, हाँ इसमें हमेशा यस करना है, क्योंकि वो यदि मेडिकल में यदि वो नो कर देगा तो उनके फिर उसको मेडिकल की सुविधा नहीं मिलेगी। तो इसलिए यहाँ पे आपको फैमिली जो भी मेंबर आप ऐड करो उसको यहाँ पे यस करना ही है, ये आपको ध्यान रखना है। और मेंबर इनकम वगैरह है ये वहाँ पे आप देखना, जैसे आप डाइवर्स सिस्टर को या फिर डाइवर्स जो डॉटर होती है उनको आप ऐड करोगे तो उनमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी मेंबर इनकम वगैरह की, बाकी केस में यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो आप उस पीडीएफ में आपको पता लग जाएगा कि ये किस केस में ज़रूरत पड़ेगी इनकम का। वो वैलिड अप टू ये भी किसी किसी केस में है यहाँ पे, बाकी केस में यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये आपको समझ आ गया होगा मेंबर इनकम वाला। फिर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा, एक declaration, I declare that I have read all the instruction. तो आपको इस चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और आपको एक बात ध्यान रखनी है, इसको आपको सेव एज ड्राफ्ट नहीं करना है। इसमें अभी क्या हो रहा है, जब आप सेव एज ड्राफ्ट कर दोगे तो आपको दोबारा से उस ऑप्शन को एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपको सेव एज ड्राफ्ट नहीं करना है बिल्कुल भी, आपको सबमिट ही करना है। लेकिन दोस्तों एक बात ये ध्यान रखनी है, जब आप नीचे आओगे तो नोट में आपको एक लाइन ऐड दिखेगी यहाँ पे, it is mandatory to mention one identification proof of family member either of PAN, Aadhaar और alternative ID card is mandatory. तो ऊपर तो मैंने आपको बता दिया इस जो पीडीएफ मैंने डाउनलोड की थी उसके हिसाब से अब भाई उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है। लेकिन जब आप ये लाइन पढ़ोगे तो इसमें बोल रहा है कि आपको एक आइडेंटिफिकेशन जो प्रूफ है वो आपको अपलोड करना ही पड़ेगा। उसमें पैन कार्ड भी हो सकता है, आधार कार्ड भी हो सकता है, कोई भी इसके अलावा जो अल्टरनेट आईडी है वो भी मैंडेटरी हो सकता है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जो मैंने ऊपर बताया कि ये ज़रूरत नहीं है जहाँ पे स्टार नहीं लगा है। अब वो क्या है, ये जो बनाया गया है पूरा सिस्टम ये सभी मेंबर्स के लिए बनाया गया है, तो किसी किसी मेंबर में क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं और किसी में नहीं है। तो यदि आप मान लो वाइफ का भी नाम ऐड कर रहे हो और ये कोई एक डॉक्यूमेंट मांगता है तो आपको वो अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है ना। क्योंकि मान लो चाहे वो आधार कार्ड भी हो सकता है, वो पैन कार्ड भी हो सकता है, वो अल्टरनेटिव आईडी वाला जो ऑप्शन है उसमें भी हो सकता है। यदि ये तीनों मांगता है मान लो ये मांगता है तीनों चीज़ें तो और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी मांगता है, तो उसको क्या करना है, जैसे मान लो आपके पास एक मैरिज सर्टिफिकेट है, वाइफ का नाम ऐड कर रहे हो, तो वाइफ सर्टिफिकेट आप उसमें डॉक्यूमेंट में आप अपलोड कर सकते हो और उसी को आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी कर सकते हो। और यदि आधार कार्ड मांग रहा है तो यदि आधार कार्ड है आपके पास तो आधार कार्ड आपको वहाँ पे ऑप्शन में अपलोड कर देना आधार कार्ड वाले में, जैसा मैंने ऊपर बताया है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको ये बात ध्यान रखनी है, क्योंकि बाद में कमेंट आते हैं कि सर आपने ये बताया कि इसमें डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन यहाँ पे रिक्वायर्ड मांगता है, वो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में भी मांग सकता है और वो ऊपर अल्टरनेटिव आईडी में भी मांग सकता है और वो ऊपर आधार कार्ड में भी मांग सकता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। देखो यदि आपके पास अल्टरनेट आईडी नहीं होती है और वो इसमें मैंडेटरी मांगता है, अभी स्टार नहीं लेकिन मांगता है सबमिट के टाइम पे, तो जो ऊपर आप जो प्रूफ जो अपलोड करोगे, चाहे वो आप आधार कार्ड कर रहे हो, तो अल्टरनेट आईडी में आप वही document same to same upload कर सकते हो और वही डॉक्यूमेंट आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में भी कर सकते हो। लेकिन आपको उन चीज़ों को ध्यान रखना पड़ेगा जो उस पीडीएफ में बताया, भाई ये चीज़ें, ये डॉक्यूमेंट मैंडेटरी है उस फैमिली मेम्बर के लिए, तो वो तो आपको करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। और जब आप सबमिट करोगे तो ये पूछेगा क्या आप इसको सबमिट करना चाहते हैं, तो आप उस पर यस कर दोगे तो वो आपकी रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो जाएगी। मेंबर इसमें ऐड नहीं होगा अभी, वो सिर्फ रिक्वेस्ट आपकी सबमिट होगी। वो रिक्वेस्ट जाएगी किसके पास, आपके डीलिंग करने के पास, वो उसको चेक करेगा, फिर वो भेज देगा किसके पास, हायर अथॉरिटी के पास में। फिर वो उसको देखेगा, वेरीफाई करेगा, फिर उसको भेज देगा वो असाइन अथॉरिटी के पास में। मतलब तीन प्रोसेस हैं, डीलिंग क्लर्क, वेरीफाई अथॉरिटी और असाइन अथॉरिटी। तो वहाँ से जब पास हो जाता है तब वो आपका फैमिली मेम्बर है कि वो ऐड होगा। और उसके लिए मान लिया आप ऑलरेडी पास ले रहे हो, वो डायरेक्ट उस पास में नाम नहीं आएगा उसका, उसके लिए आपको फिर से री डिक्लेयर करना पड़ेगा फैमिली, फैमिली में फैमिली डिक्लेरेशन को, ठीक है। वो डायरेक्ट पास में नाम नहीं आता है, री डिक्लेयर करेगा, फिर आपको वहाँ पे फैमिली डिक्लेरेशन में जाके आप उसकी आप डिक्लेरेशन दोगे, फिर वो जाके जब आपका पास करोगे उसको अप्रूव कर देगा, तब जाके वो पास वाले कॉलम में उनका नाम ऐड होता है, ठीक है। तो अभी मैं बताऊंगा कि जब आप रिक्वेस्ट ये सबमिट कर दोगे तो आपके पास कहाँ ऑप्शन आएगा कि वो किसके पास पेंडिंग है, मतलब आप स्टेटस कैसे चेक कर सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड टॉप में आपको जो एरो का निशान दिख रहा है उस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए बाय डिफॉल्ट ये employ self service E double S पे खुला हुआ है, तो यदि ये आपके पास नहीं खुला हुआ मिलता है तो आपको एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस ऑप्शन पे क्लिक करना है। और जब आप नीचे आओगे तो इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा माई चेंज रिक्वेस्ट। कौन सा ऑप्शन मिलेगा, मैं रिपीट कर रहा हूँ, माई चेंज रिक्वेस्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे जो, जो डेट का पीरियड ले लेता है, मतलब ये जो करंट महीना चलता है उसका ऑटोमेटिक ले लेता है। तो यदि मान लो आपका एक महीना हो गया है तो यहाँ पे फिर आपको जो फ्रॉम से टू की जो डेट है वो आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी। तो फ्रॉम में मान लो पिछले महीने की है तो पिछले महीने की आपने जिस दिन सबमिट की, की थी उससे दो तीन दिन की पहले डेट यहाँ पे सेलेक्ट करनी है आपको। और टू में आपको मान लो उसी महीने की लास्ट तक ले लोगे, जब भी कोई दिक्कत नहीं है, आपने सबमिट किया उससे दो चार दिन बाद की डेट ले लोगे, गो पे क्लिक करोगे तो उस टाइम की जो रिक्वेस्ट आपने सबमिट की है उसकी डिटेल नीचे आ जाएगी, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे ये चीज़ें। और नीचे देखिए आपको जब जैसे क्लिक करोगे तो आपकी जो रिक्वेस्ट है वो यहाँ पे नीचे आ जाएगी। जो ऊपर जो ऑप्शन दिख रही है ना आपको, change request ID, H R M S employee ID, employee name, request status, module name, tab name, employee transaction date, dealing clerk ID. तो नीचे देखिए जिस, जिस दिन आपने चेंज रिक्वेस्ट के लिए आपने डाली है तो उस दिन एक आईडी जनरेट होगी, उसको यहाँ नंबर मिलेंगे, आपके HRMS आईडी मिलेगी, एम्प्लॉय नेम के नीचे आपका, आपका नेम मिलेगा, रिक्वेस्ट स्टेटस बताएगा अभी क्या स्टेटस चल रहा है उसका यहाँ पे। मॉड्यूल नेम मान लो ई डबल एस मॉड्यूल है, मैं चेंज किया तो ई डबल एस मॉड्यूल आएगा, टैब नेम भी आ जाएगा, एम्प्लॉय ट्रांजैक्शन डेट मतलब जिस डेट को आपने रिक्वेस्ट सबमिट की वो डेट आ जाएगी, डीलिंग क्लर्क आईडी, यहाँ पे डीलिंग क्लर्क की आईडी, आपके डीलिंग क्लर्क है उसकी आईडी आएगी। डीलिंग क्लर्क ट्रांजैक्शन डेट का मतलब है डीलिंग क्लर्क जब उसको चेक करके फॉरवर्ड करेगा वेरीफाई अथॉरिटी के पास में तो वो डेट आ जाएगी। और verify V A user I D मतलब वेरीफाई अथॉरिटी यूजर आईडी, जो आपकी वेरीफाई अथॉरिटी होगी उसका आईडी मिलेगी। और फिर है वेरीफाई अथॉरिटी ट्रांजैक्शन डेट, जिस दिन आपकी वेरीफाई अथॉरिटी उसको फॉरवर्ड करेगी असाइन, तो जैसे वेरीफाई अथॉरिटी असाइन अथॉरिटी के पास फॉरवर्ड करेगी तो उसकी डेट आ जाएगी कहाँ पे, वी ए ट्रांजैक्शन डेट में। और असाइन अथॉरिटी उस पर क्या एक्शन लेती है तो उसका यहाँ पे जिस दिन एक्शन लेगी उस दिन ए ट्रांजैक्शन डेट में आ जाएगी, यहाँ पे उसकी डेट आ जाएगी और उनकी यूजर आईडी आ जाएगी। और व्यू ओबली एक्शन में आपकी रिक्वेस्ट के ऊपर क्या एक्शन लिया गया है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो ऐसे दोस्तों आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हो कि मेरा जो रिक्वेस्ट है वो किसके पास है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों आपको वीडियो समझ आ गया। दोस्तों मैंने प्रैक्टिकल इसलिए नहीं किया क्योंकि मैंने पहले मैंने वीडियो इसके ऊपर ऑलरेडी बनाए हुए हैं। आप पीछे जाओगे मेरे जो चेक करोगे वीडियो तो उसमें मिल जाएगा। उसमें क्या बहुत लेंथी हो जाता है, कम से कम पच्चीस से तीस मिनट का वीडियो हो जाता है। फिर आप लोग बोलते हैं कि बहुत लेंथी होगा, इतना वीडियो, इतना बड़ा वीडियो कौन देखेगा। तो इसलिए मैंने प्रैक्टिकल नहीं करके आपको सब बातें समझा दी हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप इतने समझदार हो कि आप आराम से कर सकते हो। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है, कोई दिक्कत आती है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम ज़रूर से उसका रिप्लाई करेंगे। और यदि वीडियो की नीड पड़ेगी, ज़्यादा मेरा हमारे पास कमेंट आ जाएंगे भाई इसको क्लेरिफाई करना है, तो उसके हिसाब से भी हम आपको वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। तो, तो ठीक है दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर। हाँ दोस्तों, खुश रहा करो। तो दोस्तों आगे भी इसके ऊपर वीडियो आएंगे इसी फैमिली के ऊपर, कैसे आप फैमिली मेंबर को डिलीट कर सकते हो, जैसे मैंने वीडियो में पहले बताया, कैसे आप जो फैमिली मेंबर ऑलरेडी ऐड है उनमें आप कुछ कैसे अपडेट कर सकते हो, कुछ कैसे चेंज कर सकते हो। तो ठीक है दोस्तों।